28 माई को प्रदेश में पल्स पोलियो अभ्यान चलाया जाना है इंदोर जिला प्रिशाशन ने भी इस अभ्यान को लेकर तैयारिया प्रारंब करती है सुमवार को कलेक्टर ने समबंदित विभागों के अधिकारियों के साथ बैठा कर दिशा निर्देश जारी किये जिले में अर्टिस्तों से अधिक बूत पर बच्चों को पोलियों की दवा पलाई जाएगी देखें ये खास खबर भारत देश पिछले कई वर्षों से पोलियों से मुक्त है उसके बाब जूद देश में स्वास्त मंत्राले द्वारा प्रतिवर्ष पोलियों से मुक्ती के लिए अभियान चलाया जाता है आसपास के देशों में पोलियों के मरीज सामने आने के बाद स्वास्त मंत्राले ने और सतरकत वरतना प्रारंब कर दिया है इस वर्ष सगन पल्स पोलियो अभ्यान चलाया जाना है इस अभ्यान को लेकर इंदोर जुला प्रिश्राशन ने भी तयारिया प्रारंब कर दी है बुदवार को इंदोर कलेक्टर इलया राजाटी ने समवंदित विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक कर आवश्रक देशा निर्देश जारी किये जानकारी के अनुसार जिले में 3800 से अधिक पोलियो बूत बनाये जाएंगे जहाँ 0 से 5 वर्ष तक की आयू के बच्चों को जिन्दकी की दो बून पलाये जाएंगी आप सभी को बिदित है कि पिछले कई सालों में बारत पोलियों से मुक्त है फिर भी दुनिया के दूसरे देशें इसको पडोसी देश में लगाता रहने केसस आ रही है इसको ध्यान में रखते हुए हर साल है पल्स पोलियों के अभियान लगातार हम लोग चलाये जा रहा है जंदा का पार्टिसिपेशन के मादेम से ही है पोलियों से मुक्त है बारत मतलब इसके बढ़ सवधान है आगे रखने का जरूत है तो 28 में को हमारी पूरी इंदोर जिल्ले में 3800 के उपर बूतों में पोलियों के ड्रॉप से पिलाए जाएगा तो आपके मादेम से सारे सभी लोहों से सभी गन्मान या नागरियों से अपील करता हूँ कि आप अवश्यक अपना बच्चे को नेरस्ट बूत में जाकरके पोलियों को दवाई पिलाए जाए इसमें काफी सारा डिपार्टमेंट्स को मीटिंग लिए हैं, सारे एजीकेशन डिपार्टमेंट्स, महिला बालविकास, हैल्ट डिपार्टमेंट्स, सारे लोग इना फिल्ड में रखेंगे तो मैं वही आप से पुना अपील करता हूँ कि आवश्यक है न पोलियों को दवाई को पिलाएगे 29 वा 30 माई को छूटे हुए बच्चों को घर घर जाकर पोलियों की दवाई पलाई जाएगे विजूर रिपोर्ट अंप नियूज उन्द और